एग पुडिंग बनाने के लिए मिक्सर में तीन इलाइची डाले, थोड़ा जाइफल श्रेड करके डाले, एक कप शकर, मिक्स करके इसकी पाउडर बना ले, एक बोल में तीन अंडे लेकर उसे एक मिनिट तक अच्छे से फेट ले, एक कप थंडा और कच्छा दूड डाले, इसमें मिक्स किया हुआ शकर पाउडर डाले और फेट ले, शुगर कैरमल बनाने के लिए कुकर का डबा दीमी गैस पर रखे, एक चमश शकर उसमें इस तरह स्प्रिंकल करे, गैस की फ्लेम एकदम धीमी रखे, डब्बे को चारो तरफ से हीट लगे ताकि शकर इस तरह से ब्राउन हो, ये बन गया कैरमल, बरतन नीचे उतार कर मिक्स किया हुआ अंडा, शकर, दूद का मिक्स्चर कैरमल पे डाले, फिर कुकर में डेड़ ग्लास पानी लेकर उसमें स्टैंड पर ये बरतन रख दे, उसे ढख दे और फिर कुकर बन करे, मीडियम फ्लेम पे इसे पकाए, पांच से छे सीटी के बाद गैस ओफ कर दे, कुकर ठंडा होने के बाद उसमें से डबबा निकाले, एक छुरी से किनारे इस तरह अलग करे, एक प्लेट डबे पर ढखे और उसे उल्टा कर दे, डबबा धीरे से निकाले, पुडिंग को फ्रिज में कम से कम एक गंटे तक रखे, और बाद में इसे ठंडा ही खाए, non especial है, जड़े टुरी से ठंडा ही जड़े एक रखे, यदिंग को फ्रिज लड़ा कर दोते हैं, जड़े एक रखे, लोगे एक गलपे, पी जड़े, जड़े, पुड़े यो, बाद में इसे जड़े,